Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel crack competition. आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं एक अच्छी नई खास भर्ती के बारे में, जो कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी देखने को मिलेगी, जो कि government of India ministry of power के अंदर आता है। जो कि हम बात करेंगे stenographer की रिक्रूटमेंट के बारे में। तो ये भर्ती आपके लिए एक पोस्ट पर रखी गई है, तो ये आपकी डेपुटेशन और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट भी रखी गई है। इनका मतलब सारी जानकारी मैं बताऊंगा किस किस के लिए भर्ती रखी गई है, कौन कौन से कैंडिडेट आप इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकते हैं। इसके लिए आवेदन देना चाहते हो, नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे वेबसाइट पे आके तो करियर सेक्शन में आपको नीचे विजिबल होगा B double E invites application for stenographer advertisement English और हिंदी, जिसमें भी आपको पीडीएफ चाहिए आप इस पर क्लिक कर सकते हो, आपको पीडीएफ मिल जाएगी बाकायदा। इसकी नोटिफिकेशन और लिंक आपको मैं गिवन करूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। चलते हैं अपनी नोटिफिकेशन पे क्या-क्या डिमांड की गई है stenographer पोस्ट के लिए। तो ये वीडियो है काफ़ी बेनिफिशियल आपके लिए होने वाली है। बाकी जो हमारा चैनल है आपको पता ही होगा, अगर आप न्यू व्यूअर्स हो तो आपको बताना चाहेंगे, हमारा चैनल है डेली बेसिस पे अच्छे अच्छे रिक्रूटमेंट कवर करता है, जो कि टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, ग्रेजुएशन या फिर अबव कैंडिडेट के लिए अच्छे अच्छे रिक्रूटमेंट ऑफलाइन और ऑनलाइन सेक्शन में कवर करता है। तो अगर आपको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना है ऐसी लेटेस्ट नोटिफिकेशन एंड वैकेंसीज़ की अपडेट्स पाने के लिए। जिस भी सिटी एंड स्टेट से आप बिलोंग करते हो, अच्छे अच्छे रिक्रूटमेंट आपको हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलती है। अब बात करते हैं ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के अंदर आपकी रिक्रूटमेंट है, ministry of power के अंदर आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। बात करते हैं कहाँ पर आपकी भर्ती रखी गई है। तो सबसे अच्छी भी बात यह है कि इसमें stenographer की तो रिक्रूटमेंट है और अच्छी जॉब लोकेशन है दिल्ली। दिल्ली की जॉब लोकेशन में आपको पता ही है जो आपको सैलरी मिलती है, हाई सैलरी मिलती है देखने को, जैसे कि आप देख सकते हो। अनरिजर्व्ड के लिए जो पोस्ट रखी गई है, B E invites application for Indian national for the following post. कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन दे सकते हैं ये भी मैं बताऊंगा, क्वालिफिकेशन क्या क्या रखी गई है। अनरिजर्व्ड के लिए एक पोस्ट रखी गई है, लेवल सिक्स की सैलरी पैंतीस चार सौ, एक लाख बारह हज़ार चार सौ। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, बारहवीं पास कैंडिडेट भी आवेदन दे सकते हैं और डेपुटेशन वाले भी, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं वो भी आवेदन दे सकते हैं। तो जो भी जिनका भी सिलेक्शन होगा वो आपके अच्छे तरीके से आपके जो भी मार्क्स के डिपेंड करता है कितने तरीके से आप अच्छे तरीके से अपना रिटन एग्जामिनेशन देते हो, जिससे कि आप अपना सिलेक्शन ले सके। वेबसाइट ये है B double E India dot G O V dot in. इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है पैंतालीस दिन तक आपके ये फॉर्म वगैरह स्वीकार किए जाएंगे। स्टार्ट हो चुके हैं ऑलरेडी, मैं आपको बताऊंगा इसकी जो क्वालिफिकेशंस आपकी इस भर्ती के लिए रखी गई हैं। तो ये भर्ती है, इसके जो फॉर्म वगैरह हैं इक्कीस जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं और पैंतालीस दिन के दौरान अपना सेंड कर देना है। किस तरीके से सेंड करना है, ऑफलाइन सेंड करना है, आवेदन देना है इस भर्ती के लिए। कोई समस्या परेशानी हो, इसकी अप्लाई प्रोसेस की वीडियो अगर चाहते हो तो हम आपको चैनल पर अपलोड करेंगे। तो लेकिन अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स सेक्शन में आपको मेंशन करना होगा, जैसे हम अप्लाई फॉर this post. अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो हम आपके लिए ज़रूर वीडियो लेके आएंगे। साथ ही जितने भी कैंडिडेट ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।
लेवल सिक्स की सैलरी जनरल कैंडिडेट के लिए ये भर्ती तो मैंने आपको बता दी। ये सारी चीज़ें आपको कहाँ पर सेंड कर देना होगा। तो जितने भी इंटरेस्टेड एप्लीकेंट है, मैं forward their with two passport size photographs, form आपकी पीडीएफ में आपको गिवन है, पैंतालीस दिन के अंदर सेंड कर देना होगा। कहाँ पर है? The secretary bureau of energy efficiency, fourth floor, Seva Bhavan, R K Puram, sector double one double zero six six. तो अच्छी ऐसी ऐसी रिक्रूटमेंट हमारे चैनल पे Crack Competition पे आपको देखने को मिलती है, जो कि कहीं अदर चैनल पर आपको नहीं देखने को मिलेगी ऐसी ऐसी रिक्रूटमेंट। तो सभी से ये रिक्वेस्ट है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, किसी भी वैकेंसीज़ की अपडेट चाहिए हो, अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट पाने के लिए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करना किसी एक खास दोस्त के साथ अगर आप इस भर्ती के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते हो तो। तो ये बात करते हैं क्वालिफिकेशंस की। तो अगर जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ एप्लीकेशन देना चाहते हैं इस भर्ती के लिए, तो आपके पास holding analogous post of regular base, आपने किसी भी ऐसा पोस्ट ऑफ लेवल फोर की सैलरी पे वर्क कर रखा हो पेरेंट कैडर में, या तो आप यूडीसी पे वर्क कर रहे हो या फिर stenographer की पोस्ट पे लेवल फोर की सैलरी पे आप वर्क कर रहे हो, then you can apply for this post of जो कि stenographer की है। ये तो बात हुई उसकी। अब बात करते हैं जो भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से बंदे, जो भी क्वालिफिकेशंस आपकी रखी गई है, जितने भी कैंडिडेट्स हैं, अगर आप देना चाहते हो फॉर्म वगैरह इसमें दे सकते हो, मेल हो फीमेल हो, everything you can apply for this post. ये है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की eligibility. Name of the post stenographer, एक पोस्ट है जनरल कैंडिडेट के लिए, equivalent to the post of group B, group B की पोस्ट है, non gazetted non ministerial department की पोस्ट है और लेवल सिक्स की सैलरी है इसमें। और क्या कहते हैं एज लिमिट की अगर मैं बात करूं, अट्ठारह से तीस साल, एटीन टू थर्टी ईयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको इसमें देखने को मिलेगा। कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, जनरल के लिए भर्ती है तो कोई रिलैक्सेशन आपको इसमें देखने को नहीं मिलने वाला। तो तीस साल तक आप आवेदन दे सकते हैं, अट्ठारह से तीस साल तक। क्वालिफिकेशन जो रखी गई है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वालों की, ट्वेल्थ पास आपने कर रखी हो, ट्वेल्थ पास आपने कर रखी हो and having a speed of shorthand of eighty word per minute, eighty word per minute की शॉर्ट हैंड्स की स्पीड आपके पास होनी चाहिए। साथ ही having speed of typing speed of forty word per minute और टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए फोर्टी वर्ड पर मिनट। और प्रोफिशिएंट इन कंप्यूटर, कंप्यूटर वगैरह चलाना आना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह, और छोटी छोटी जो डिक्टेशन होती है कंप्यूटर पे वो भी आपको आनी चाहिए। तो ये सभी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं अगर आप stenographer की पोस्ट के लिए एप्लीकेशन देना चाहते हो, एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हो, then you can apply for this post of stenographer. इसकी जो फॉर्म की पीडीएफ है, ये पीडीएफ आप सभी को विजिबल होगी। इसमें आपको सारी बेसिक डिटेल्स आपको फिलअप करनी है, अपनी जो भी टाइपिंग स्पीड की कितनी टाइपिंग स्पीड है, कौन सी क्वालिफिकेशंस कहाँ से आपने गेन करी हैं। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं तो ये फिलअप करना पड़ेगा, कौन से का डिपार्टमेंट में आप वर्क करते हो, किस पोस्ट पर वर्क करते हो, सारी जानकारी आपको इसमें सेंड कर देनी होगी। सारे डॉक्यूमेंट्स, सारी फोटोग्राफ्स अटैच करके आपको जो मैंने एड्रेस बताया इस एड्रेस पर आपको सेंड कर देना होगा, जो कि ये दे रखा है, ये रहा।
Delhi double one double zero six six इस एड्रेस पर सेंड कर देना है। नोट डाउन भी कर सकते हो। और ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वैकेंसीज़ की वीडियोस के अपडेट्स पाने के लिए एक ही चीज़ करनी है, जो कि सब्सक्राइब और लाइक तो बिल्कुल भी नहीं करते वीडियो को, तो लाइक भी कर दिया करो, जिससे कि आपको समय समय पर अच्छी अच्छी लेटेस्ट वैकेंसीज़ के अपडेट्स हमारे चैनल पर लाता रहे। And thanks for watching this video.